नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रविक्षा शर्माम रदुभाशी के खास सेग्मिन 2PM शो में आपका स्वागत है चलिए रुख करते हैं देश प्रदेश की बड़ी सुर्खियों की तरव केंद्र सरकार ने छोटी बचत योजनाओं में ब्यासदर कटोती का फैसला वापस ले लिया है वितमंत्री निर्मला सीता रमन ने गुरवार सुभ़ ट्वीट किया यह फैसला भूलवश जारी हो गया था भूल से जारी फैसले में नौ छोटी बचत योजनाओं की ब्यासदरों में एक दशमलव एक शुन्य प्रतीशत तक की कटोती की गई थी इस फैसले में PPF, सुकन्या सम्रती योजना, किसान विकास पत्र, सीनियर सिटिजन सेविंग स्कीम, नैशनल सेविंग सर्टिफिकेट, मंतली इंकम स्कीम, टाइम डेपॉसिट, लेकरिंग डेपॉसिट और बचत खातों में जमा पैसों पर ब्यासदरे कम कर दी गई थी अविन बचत योजनाओ में लाभार्टियों को पहले की तरह ब्यास मिलता रहेगा दक्षन भारत के सूपरस्टार रजमी कांथ को दादा साहिब फाल के अवार्ड 2020 से नवाज जाएगा इसका चुनाव से कोई लेना देना नहीं है दरसल तमिलनाडू में 6 अपरेल को विधान सभाद चुनाव के लिए वोटिंग होनी है रजनीकांथ का राजनीती में आने का सपना अधूरा ही रह गया 70 साल के रजनी ने खराब सेहत की वजह से चुनावी राजनीती में नहीं आने का फैसला किया है 3 दिसंबर को रजनीकांथ ने कहा था कि वे नई पार्टी बनाएंगे और 2021 का विधान सभाद चुनाव भी लड़ेंगे देश में कोरोना की दूसरी लहर खतरनाक होती जा रही है यहां बुद्वार को 72,000-72 संक्रमितों के पहचान हुई 40,417 ठीक हुए और 458 मरीजों की मौत भी हुई नए मरीजों का आकड़ा पिछले 172 दिन में सबसे ज्यादा है इससे पहले 10 अक्टूबर को 74,418 केस आये थे मौत का आकड़ा भी बीते 116 दिनों में सबसे ज्यादा है इससे पहले 5 दिसंबर को 482 लोगों ने अपनी जान गवाई थी देश में अब तक करीब 1 करोड 22 लाख लोग इस महामारी की चपेट में आ चुके हैं करीब 1 करोड 14 लाख ठीक हो चुके हैं 1 लाख 62 लाख ने अपनी जान गवाई है 5 लाख 80,000 का इलाज चल रहा है विंद्य प्रदेश की मांग को लेकर मईहर विधायक नारायन तरपार्थी ने एक बार फिर अपनी बात रखी है तहसील मुख्याले जवा की राज पैलिस में पत्रकारों से चर्चा करते हुए बड़ी बेवाकी से विंद्य प्रदेश बनाने की अपने अभियान पर सवालों के जवाब नारायन तरपार्थी ने दिये उन्होंने अपने परिचय के दौर में कहा कि विंद्य के साथ हमेशा से सोतेला व्यभार किया जाता रहा है जबकि विंद्य प्रदेश किसी भी मामले में कभी भी कम नहीं रहा है यहां धार में केवं परिटन स्थल तथा उद्योक कारखाने सहित प्राकृतिक प्रदत अपार्थ खनीच संपदा से परिपूर्ण है बड़ी-बड़ी राजनीतिक हस्तिया यहां से निकल कर प्रदेश और देश में अपना नाम रोशन कर चुके हैं लेकिन जब बात अधिकार की आती है तो उसे बड़े स्तर से दबा दिया चाता है रतलाम के सैलाना फोर लेन पर धाबे पर काम करने वाले करमचारी को अग्यातनकापोश बदमाश ने गोली चलाई और फरार हो गए गोली करमचारी के गाल को छूकर निकल गई जिसके बाद प्राथमिक उप्चार के बाद खायल करमचारी को जिलास्पताल में जैफर किया किया है वहाँ उसका उप्चार चल रहा है पूरी घटनाज CCTV में कैद हो गई बताया जा रहा है कि आमबा निवासी राकेश खराडी उम्र 18 साल मदुवन धाबे पर कारी करता है यह करमचारी पूर्व में इसी धाबे पर हुए विवाद का गभा भी था जिसे शाम करीब आठ बजे अक्या तीन नकापोश ने गोली मार दी फिलाल सैलाना पुलिस अस मामले में अग्यात बदमाशों की तलाश शुरू कर दी है आज के लिए इतना ही अगले शो में फिर मुलाकात होगी देश प्रदेश की बड़ी सुर्खियों की साथ तब तक के लिए आप देखते रहें मृदुभाशी न्यूज आप देखते रहें मृदुभाशी देखते रहें मृदू